स्वागत है आपका, नमस्ते भारत लगातार जारी है और आइए इस वक्त आपको कोरोना से जुड़ी दो बड़ी खबरें बता देते हैं। कनाडा में भी अब ओमिक्रोन का Omicron Variant के मामले मिलना शुरू हो गए हैं। नाइजीरिया से आए दो मरीज कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। ये बड़ी जानकारी हम आपको दे रहे हैं। अब तक बारह देशों में मिले हैं कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के मरीज। वहीं WHO ने डराने वाली जानकारी दी है। WHO ने अपने ताजा अपडेट में कहा है कि ओमिक्रोन से दोबारा संक्रमण हो सकता है और अब तक माना जा रहा था कि जिन्हें पहले कोरोना हो चुका है उन्हें दोबारा कोरोना नहीं होता। दुनिया की बड़ी आबादी के लिए यह खतरे की बात है। कनाडा में भी अब Omicron Variant के पेशेंट्स मिलने लगे हैं और दो नाइजीरिया के लोगों को भी वो भी संक्रमित पाए गए हैं Omicron Variant से। और इस बीच Omicron Variant को लेकर WHO की तरफ से जो कुछ कहा गया है वो डराने वाली बात है। WHO ने साफ किया है कि पहले ये माना जा रहा था कि ओमिक्रोन की वजह से उन लोगों को कोरोना नहीं होगा जिनको पहले कोरोना हो चुका है, लेकिन ऐसा नहीं है, उनको भी कोरोना हो सकता है जिन्हों जिन्होंने दोनों वैक्सीन लगवाई हुई है और जिनको पहले कोरोना हो चुका है। ये अपडेट किया है WHO ने। ये बड़ी जानकारी इस वक्त हम आपको दे रहे हैं। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन से पूरी दुनिया में दहशत है और अब करीब Omicron Variant के मरीज बारह देशों में मिले हैं और लगातार सभी जगहों पर एहतियात बरता जा रहा है। अपने देश की भी बात करें तो यहां पर भी तमाम तरह के नियम कानूनों को फिर से लागू करने की बात हो रही है और इसके अलावा जो भी लोग बाहर यानी कि विदेश से लौटे हैं उनको क्वारंटीन में रहने की बात कही जा रही है। उसके लिए फिर से एक बार नियम बनाए जा रहे हैं ताकि खतरा बढ़ ना पाए। अगर कोई व्यक्ति संक्रमित होता है ओमिक्रोन से तो उसको सही वक्त पर इलाज के लिए पहुंचाया जा सके और मामले आगे ना बढ़ें।
A B P News आपको रखे आगे।